नमस्कार मित्रों, आपका doctor Alok Chantia A I R N D F channel पर स्वागत है। दो अक्टूबर को जहां भारत में छुट्टी करके इस बात पर एक सम्मान दिखाया जाता है कि आज के दिन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म है, जिनको राष्ट्रपिता कहकर सुभाष चंद्र बोस जी ने संबोधित किया था, महात्मा गांधी जिनको महात्मा रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था, उनका जन्मदिन आज होता है। उनके तीन बंदर के रूप में हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या कारण है कि सिजारू की बात नहीं होती है? क्या भारत में सिजारू की आवश्यकता नहीं थी या सिर्फ मिज़ारू, काकाजारू और इवाजारू की ही ज़रूरत थी? वैसे तो कहते हैं कि जो ये तीन बंदर की कहानी है ये चीन के एक प्रतिनिधि मंडल ने गांधी जी को दिया था और गांधी जी ने उसको अपने जीवन काल में बहुत संभाल के रखा था, लेकिन मुख्यतः यह जापानी दर्शन है और जापान में तीन बंदर नहीं चार बंदर की कहानी या दर्शन प्रसिद्ध है, जिसे जापानी भाषा में मिज़ारू, काकाजारू, इवाजारू, सिजारू कहते हैं। और इसीलिए आज मैंने यह वीडियो बनाया है कि सिर्फ एक औपचारिकता में किसी दिवस को मना लेने से बेहतर है कि हम उस दिन को कहीं ना कहीं अपने अंदर उतारने में कितना सफल हुए हैं। और मेरा यह वीडियो सुनने के बाद आप यह ज़रूर सोचिएगा कि इसमें से कौन सा बंदर आपके अंदर रहता है। अगर कोई बंदर आपके अंदर नहीं रहता है तो इसका मतलब है कि बंदर के प्रतीक के रूप में हम हनुमान जी के भक्त तो हैं, लेकिन हम बंदर को अपने जीवन में बहुत अच्छा स्थान नहीं दे सके। वैसे तो बंदर जाखू देवता के रूप में हिमाचल में भी बहुत प्रसिद्ध है और कोई भी कार्य, खासतौर से शुभ कार्य, बिना जाखू देवता के नहीं होता है। और आप जानते हैं कि बंदर के प्रतीक के रूप में ही हनुमान जी की जिस तरह से हम आज के समय में पूजा करते हैं, उसमें बंदर का क्या महत्व है, कितनी पवित्रता है, इसको कहने की आवश्यकता नहीं। लेकिन जापानी दर्शन में वह बंदर कितना इम्पोर्टेंट दर्शन दे रहा था और वह दर्शन जो गांधी जी के माध्यम से पूरे भारत में लोगों के द्वारा जाना तो गया, लेकिन क्या वह बंदर हमारे अंदर बैठ सका, इसको समझने की प्रयास करते हैं। कहते हैं कि जो जब चीन का प्रतिनिधि मंडल उनसे मिला था और उसने तीन बंदर दिए थे, जबकि मुख्यतः चार बंदर थे और चार बंदर जापान के दर्शन के जो प्रणेता कहलाते हैं उसमें से पहला बंदर जो है वह मिज़ारू कहलाता है। मिज़ारू का मतलब ये है कि कभी भी आपको अपनी आंखों से बुरा नहीं देखना चाहिए। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि जो बुरा कहीं पर आपने देखा है कि स्वच्छता नहीं है, कूड़ा करकट है, तो उसका आंख बंद करके आप निकल जाइए। उसका तात्पर्य सिर्फ ये है कि आंखों से कभी बुरा नहीं देखना चाहिए। अगर आपने देखा कहीं कूड़ा है तो आपको उस कूड़े को बहाना चाहिए, हटाना चाहिए, स्वच्छता करनी चाहिए। अगर आप किसी महिला के साथ उत्पीड़न देख रहे हैं तो उसके लिए आपको बोलना चाहिए। उसका तात्पर्य यह नहीं है कि आप ये सोचें कि मिज़ारू का मतलब तो ये है कि गांधी जी के बंदर से हमने यह सीखा है कि हमें बुरा देखना ही नहीं है, किसी लड़की का उत्पीड़न हो रहा है, कहीं कोई हत्या हो रही है, कहीं कोई परेशान किया जा रहा है, कहीं कहीं स्वच्छता नहीं, तो हमें आँख बंद करके निकल जाना है। बल्कि इसका पहलू ये है कि हमें मिज़ारू बंदर को अपने अंदर तलाशना है कि उस गंदगी को देखकर हमने क्या ये सोचा कि हमें सफाई करनी चाहिए, या हमने किसी लड़की के उत्पीड़न पर यह सोचा कि हमें बोलना चाहिए, किसी को छेड़ते हुए देखकर हमने सोचा कि हमें उसके लिए बोलना चाहिए, किसी बूढ़े को सड़क पार करते हुए हमने सोचा कि हमें उसको सड़क पार करा देनी चाहिए। आज के बाद आप इस अर्थ में ज़रूर तलाशने की कोशिश करें कि क्या मिज़ारू आपके अंदर है। अगर मिज़ारू नहीं है तो चलिए तलाश कर लेते हैं कि काकाजारू आपके अंदर है। काकाजारू जापानी भाषा में उस दर्शन को करता है जिसमें इस बात को कहा गया कि आपको कोई भी बुरा नहीं सुनना चाहिए। बुरा सुनने का मतलब यह है कि हम अक्सर गलत बातों को सुनते हैं और उस सुनकर हम उसमें अपना समय निकालते हैं। जब हम इस बात को ध्यान में कर लें कि हमें दुनिया में किसी की गलत बात को सुनना ही नहीं है। कोई कह रहा है कि आओ चलो बीड़ी पीते हैं, कोई कहता है शराब पीते हैं, कोई कहता है आओ चलो लड़की छेड़ते हैं, कोई कहता है आओ चोरी करते हैं, कोई कहता है आओ चलो मारपीट करते हैं, कोई कहता है आओ चलो गाली फलां को देते हैं, कोई कहता है चलो क्लास छोड़ देते हैं। अगर ये सारी बातें कोई कह रहा है तो हम उस बात को नहीं सुनेंगे। इसका तात्पर्य ये है, क्या आज आप जब पान मसाला खाते हैं, बीड़ी सिगरेट पीते हैं, शराब पीते हैं, किसी को गाली देते हैं, क्लास समुचित रूप से नहीं अटेंड करते हैं, चोरी करते हैं, माँ बाप का कहना नहीं मानते हैं, पढ़ाई से अपना ध्यान दूर ले जाते हैं और इस बात पर आप कोई ध्यान नहीं देते, चाहे जितना आपको कोई समझाता है, अगर आप इन सारी बातों में हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन में काकाजारू बंदर नहीं स्थापित है। और काकाजारू बंदर की शून्यता आप बड़े आसानी से देख सकते हैं। जिस तरीके से लोग कानों से बुरा सुनकर, सुनने का तात्पर्य यहाँ सिर्फ ये है कि हम गलत बातों को सुनकर उसकी तरफ ज़्यादा प्रेरित होते हैं। अक्सर आप देखते हैं कि लोग यह कहते हैं कि जिन्होंने बुरा काम किया वो ज़्यादा उन्नति कर रहे हैं, वो ज़्यादा ऐशो आराम से रह रहे हैं, उनसे सब लोग डरते भी हैं। और इस तरह की बुरी बातों को सुनकर अगर आपका मन विचलित हो रहा है और आपको भी लगता है कि हाँ, आपको मर्यादा पुरुषोत्तम राम की तरह नैतिकता के आधार पर जीवन नहीं जीना चाहिए, तो इसका अर्थ है कि आपके जीवन में काकाजारू नहीं है और निश्चित रूप से नहीं है। इस पर विवेचना आप करके देखिए कि क्या काकाजारू आपके जीवन में है। फिर एक जापानी दर्शन में जिस बंदर को प्रतीक के रूप में दिखाया गया वह है इवाजारू, कि हमें बुरा बोलना नहीं है, बुरा देख, देखना नहीं, बुरा सुनना नहीं, बुरा कहना नहीं। बुरा कहने का तात्पर्य ये है कि जो निंदा रस है वो हमेशा बहुत आनंद देता है। जब भी किसी व्यक्ति के बारे में अगर कोई बुराई चल रही है तो आप अगर यह सोचते हैं कि आप भी यह बताएँ कि वो आदमी कितना बुरा है, तो निश्चित रूप से आपके अंदर जो इवाजारू है वह नहीं है। जिस दिन आप यह तय कर लेंगे हमें सिर्फ अच्छा ही अच्छा देखना है, हमें मिट्टी में कीचड़ का भाव नहीं देखना, हमें मिट्टी के उस सृजन को देखना है जिससे एक बीज पौधा बन जाता है, बीज में अंकुरण हो जाता है। हमें सिर्फ किसी व्यक्ति में यह नहीं देखना है कि वह कितना कठोर बोलता है, उस कठोर बोलने के पीछे उसने समाज के लिए कितना अच्छा सोच रखी है, इस पर ध्यान देना है। और जब आप इन बातों को ध्यान में रखेंगे कि निर्माण में, सृजन में कितना अधिक किसी का योगदान है, तो आप कभी बुरा नहीं बोलेंगे, आपको अच्छाई ही अच्छाई दिखाई देगी। अगर आपको किसी दिन खाना नहीं मिला है तो आप अपने भाग्य और प्रारब्ध को नहीं कोसेंगे, बल्कि आप ये सोचेंगे कि आखिर क्या कारण था कि आज प्रकृति ने, भगवान ने, परम सत्ता ने आपको भोजन उपलब्ध नहीं कराया। क्या इसका तात्पर्य यह था कि हमारे शरीर को खाने की आज आवश्यकता नहीं थी और अगर हम खाना खा लेते तो हमारे शरीर में ज़रूर कोई व्याधि पैदा हो जाती, इसलिए प्रकृति ने प्राकृतिक चयन के आधार पर मेरे सामने भोजन प्रस्तुत नहीं होने दिया, या प्रस्तुत भी हुआ तो हमें खाने नहीं दिया। जब आप इस तरह का पॉजिटिव और सकारात्मक अप्रोच रखेंगे तो आप कभी भी बुरा नहीं कहेंगे, ना तो भगवान को कहेंगे ना मनुष्य को कहेंगे। और अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो ये तो पक्का है कि आपके जीवन में निश्चित रूप से इवाजारू नहीं है। और चौथा बंदर जिसके बारे में हमारे देश में बात ही नहीं हुई, अगर आप सामान्य बच्चों से पूछेंगे तो कहेंगे गांधी जी के तीन बंदर, जबकि ऐसा नहीं है, गांधी जी के चार बंदर। वो गांधी जी के नहीं थे, वो जापानी दर्शन है। और उस चौथे दर्शन का ज़्यादा महत्व है, जिसका मतलब है सिजारू। सिजारू आज के समय में प्रजातांत्रिक देश में सबसे महत्वपूर्ण दर्शन है, जिसका नम-, मतलब है बुराई ना करिए। ठीक अभी जैसा कि मैंने तीसरे के लिए कहा कि न बुर, पहला है मिज़ारू कि हम बुरा न देखो, दूसरा काकाजारू न सुनो न कहो। लेकिन वहाँ पे व्यक्ति को कहना है, यहाँ पर बुराई के बारे में बात किया गया है। और उस बुराई को लेकर हम अपने अगर प्रजातंत्र की बात करें तो प्रजातांत्रिक देश में आप अक्सर ये देखते हैं कि जो भी सत्ता पक्ष में है, हम पूरे पाँच साल यही बताते हैं सरकार ने क्या ख़राब किया है, सर आपने क्या ख़राब किया है, जो हमारी मृतृष्णा को बताता है। और इस कारण से आपको जो सिजारू पद्धति है वो हर समय दिखाई देगी, जबकि आपको हर समय स्वयं हमने क्या किया है राष्ट्र के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए। जब इसका आप विश्लेषण करने लगेंगे और इस विश्लेषण से जब आपको अपने अंदर स्व का ज्ञान हो जाएगा तो आप कभी बुराई नहीं कर पाएँगे और सिजारू पैदा हो जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता सिजारू की है। तो आप मिजारू, काकाजारू, इवाजारू, सिजारू किसके दर्शन से प्रभावित हैं और कौन सा बंदर आपके अंदर पाया जाता है, इस पर आकलन ज़रूर करिए। किसी भी कहानी, किसी भी दर्शन को सोच कर देखिए कि वह आपके जीवन में कहाँ तक प्रवेश कर पाया है, क्या आप उसको समझ पाए हैं और समझे हैं तो कितने प्रतिशत तक वो आपको प्रभावित कर पाया है। कहना आसान है, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो, लेकिन इन तीनों बंदरों को हमने कितना महसूस किया है। बुरा मत देखो, बुराई मत करो, बहुत बारीक सा अंतर है। शायद यही कारण है कि तीन बंदर हमारे यहाँ कहे गए, चौथे को नहीं कहा गया। बुरा मत देखो, बुरा मत कहो, बुराई मत करो। आपने देखा होगा, मतलब बुरा हमें कहना नहीं है, आँख पे है बुरा मत देखो, कान पे है बुरा मत सुनो। उसमें सकारात्मक है कि आप अपने स्तर पर हर जगह अच्छा करेंगे। गलत बातों को सुनकर, जिसके लिए याज्ञवल्क्य ने भी कहा है अपनी पत्नी मैत्रेयी से कि तमसो मा ज्योतिर्गमय असदो मा सदगमय, मतलब हमें अंधकार से प्रकाश की ओर जाना है, प्रकाश से अंधकार की ओर नहीं आना है। तमसो मा ज्योतिर्गमय असदो मा सदगमय, हमें असत्य से सत्य की ओर जाना है। इसलिए हमें बुरा देखना नहीं है, बुरा सुनना नहीं, बुरा कहना नहीं और बुराई से अपने को दूर रखना है। बुराई का अर्थ यही है कि आप हर पल नकारात्मक विचारधारा में न रहें। नकारात्मकता ज़रूरी है। बिजली आपके घर में जलती है, जो बल्ब जलता है वो भी जो तार हैं वो एक धनात्मक एक ऋणात्मक होता है और एक उदासीन होता है, तीन तारों का काम होता है। तो आपको बुराई, नकारात्मकता एक प्रतिशत तक माननी ही है। खून में भी नमक है, खून में भी चीनी है, प्योर खून नहीं है, वह चल भी नहीं सकता। लेकिन एक प्रतिशत से ज़्यादा नमक हो जाए ब्लड प्रेशर हो जाएगा, एक प्रतिशत से ज़्यादा चीनी हो जाए तो आपको शुगर हो जाएगी।
आपकी किडनी खराब हो जाएगी क्योंकि रक्त गाढ़ा हो गया है। ऐसे ही समाज में जब आप बुरा देखते हैं, बुरा सुनते हैं, बुरा करते हैं और बुराई में संलिप्त हो जाते हैं तो भी समाज विकृत हो जाता है। जो समाज की गति है वो प्रभावित होती है। और उसी बात को, उसी दर्शन को इस जापानी दर्शन में बंदरों के द्वारा समझाया गया है। क्योंकि बंदर मानव के सबसे करीब है। आ, बंदर और वानर में फ़र्क है। जहाँ वानर एप कहलाता है वैसे वो मंकी कहलाते हैं। जो वानर हैं, जो एप हैं, जो चिंपैंजी है, उसके अंदर 48 गुणसूत्र पाए जाते हैं। जो मानव मेरे जैसा है, आप जैसा है, उसके 46 गुणसूत्र हैं। सिर्फ एक जोड़ी गुणसूत्र की कमी होने से वह चिंपैंजी है, आप मनुष्य कहलाते हैं। अगर इतना छोटा सा अंतर इतना बड़ा अंतर दिखा रहा है कि मानव होना कितनी सुंदर बात आपको लगती है, वानर होना कितनी अजीब सी बात लगती है, जब इस छोटे से अंतर से इतना बड़ा परिवर्तन दिखाई देता है तो अगर आप इस वानर के दर्शन को अपने अंदर महसूस कर पाएंगे कि और उसके अनुरूप कार्य कर पाएंगे कि बुरा नहीं देखेंगे, बुरा नहीं सुनेंगे, बुरा नहीं बोलेंगे और बुराई की तरफ नहीं करेंगे, बुराई नहीं चाहेंगे, तो निश्चित रूप से आप मानव के बीच में भी महामानव बनने के तरफ बढ़ सकते हैं। यही दर्शन आप 2 अक्टूबर को समझ सकें और आप यह समझ सकें कि आप मिज़ारू हैं कि काकाजारू हैं कि इवाजारू हैं कि सीजारू हैं। आज सबसे आवश्यकता सीजारू की है, तो राष्ट्र बहुत सुंदर हो जाएगा। जाति, धर्म, पार्टी के आधार पर मनुष्य मत बनिए, आप सिर्फ जैविक आधार से निकले हुए उस सांस्कृतिक मानव की ओर बढ़िए जो अपने चारों ओर स्थायित्व चाहता है, अपने चारों ओर एक नियमित जीवन, स्थायी जीवन चाहता है, गतिशीलता चाहता है जल की तरह। तब आपको इन चारों दर्शन का समझ में आएगा। और यह बात आप समझ सकें इसीलिए मैं यह वीडियो बनाया है। आप अपने अंदर खोज के हमें ज़रूर बताइएगा कि इवाजारू आपके अंदर है कि सिजारू है, कि काकाजारू है, कि मीजारू है। अखिल भारतीय अधिकार संगठन आप में सकारात्मक सोच जगाने का लगातार प्रयास करता है और इसीलिए मैं यह वीडियो आज 2 अक्टूबर को बना रहा हूँ। अगर आपको ये बात समझ में आती तो इसे दूर तक ले जाइए, खूब शेयर करिए, क्योंकि कभी-कभी आप अपनी व्यस्तता में बहुत सी बातें ना पढ़ पाते हैं, ना जान पाते हैं, तो ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छी जानकारी दे सकता है। आप सभी को मिज़ारू, काकाजारू, युवाजारू, सिजारू की तरफ से बहुत बहुत शुभकामना एक पूर्ण मानव बनने के लिए। नमस्कार।